तो इस बार राकिन उन्हें अपने शो पर बुलाया और अपना ऐसा बीहेवियर दिखाया कि श्रद्धा भी हैरान है वो सोच रही थी कि ये राखी है या कोई और क्योंकि पहले तो वो उन पर खुब बंती बिगड़ती थी अभी शेक को लेकर और वो ये सोच रही थी कि क्या ये वही राखी है अहां ऐसा लग रहा था ये तो जंगल का वही है मोर जिसके हाथ में है अब श्रद्धा शर्मा की डो मगर राखी को कब कहां किसी से कोई फर्क पड़ता है वो तो सिरफ सच बोलती है खाम खाँ जमाने को बुरा लग जाता है मगर ये बास सच है कि राखी को आप डर ज़रूर लगता है वो भी सरहत पा रहने वाली वीना मलिक से क्यों? क्योंकि वो उनके डूपलिकेट जो है दोना जब कैमरे के सामने होती है तो राखी को लगता है कि सारी अटेंशन मीडिया वीना मलिक को दे देता है तो मीडिया से तो राखी का पुराना नाता है मीडिया की अटेंशन पाना राकी का जनमसिद अधिकार है और उसके रहते अटेंशन वीना मलिक पर चली जाए तो फिर राकी पर धिकार है धिकार है धिकार है एक दूसरे से कम्पेटिशन करने के लिए एक दूसरे को नीचा दिखाती रहती है तो अब राखी ने डिसाइड किया है कि वह वीना मली के घर में भूत भीजाए दिलो बताओ मैंने तो सुना था कि लोग के कर मैसेज देने के लिए दूत बेजे जाते हैं लेकिन इस बार डराने के लिए भूत बेजा जाएगा ताकि सोच रही होगी कि विना मलिक को भूत से डरा कर वो उसे घर में रख सकेगी ताकि भूत उसे घर से निकलना ही ना देगी इसलिए सार तो वीना मलेक, अब वो एट का जवाब पत्थर से कब देती है, वैसे भी जब भी वो मूँ खोलती है, तो मगर राखी हो, क्या वीना, रूबी के सामने कहा टिकती है, because it's Ruby, uncensored.